सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। तो जब भी आप एक नया Laptop लेते हो, चाहे वो एक ऑनलाइन साइट से लिया हुआ हो या फिर एक ऑफलाइन मार्केट से, आपके मन में एक डाउट ज़रूर आता होगा। डाउट नहीं तो सही, एक क्यूरियोसिटी तो आती होगी कि ये जो Laptop है उसे हम कैसे चेक करें कि वो एक original laptop है या फिर एक refurbished laptop हमें दिया हुआ है रिटेलर ने। सो, ये देखने के लिए आपको सिंपली जाना है आपके डेस्कटॉप के ऊपर। वहाँ पे जाने के बाद आपको विंडोज़ प्लस are की को प्रेस करना है। ये दोनों की को प्रेस करने के बाद एक विंडो ओपन हो जाएगा बॉटम साइड के यहाँ पे, जहाँ पे आपको एक सर्च बार देखने को मिल जाएगा। वहाँ पे आपको लिखना है एम एस इन्फो थर्टी टू। ये लिखने के बाद आपको सिंपली एक ओके बटन को दबा देना है। तो ये डायरेक्ट करेगा आपको सिस्टम इंफॉर्मेशन की, जो Laptop की सिस्टम इंफॉर्मेशन है आपको बहुत सारी यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। हमें जो ढूंढना है वो है सिस्टम एस के you line. यहाँ पे देखिए मैंने जूम इन करके रखा है और हाईलाइट भी किया है। ये सिस्टम एस के you line के सामने आपको एक सीरियल नंबर देखने को मिल जाएगा। ये serial number laptop to laptop vary होता रहता है। यहाँ पे मेरे यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे नंबर्स, बहुत सारे लेटर्स और बहुत एक हैश का सिंबल देखने को मिल जाता है। सो, यहाँ पे सबसे मेन बात है ये हैश का सिंबल। अगर आपके सीरियल नंबर के यहाँ पे अगर हैश के सिंबल के आगे जस्ट आगे अगर आपको आर लेटर मिल जाएगा देखने को, तो आपको समझ जाना है कि आपका ये जो Laptop है एक refurbished laptop है। अगर वो आर लेटर हैश के जस्ट आगे नहीं देखने को मिलता है, जैसे मेरे यहाँ पे नहीं देखने को मिल रहा है, हैश के जस्ट आगे आपको ए लेटर देखने को मिल रहा है, तो, तो यहाँ पे मेरा Laptop एक original laptop है। सो, यहाँ पे हैश के सामने आपको कौन सा भी लेटर देखने को मिल सकता है सिवाय आर लेटर के, तो आप मान सकते हैं आपका Laptop एक original laptop है। फॉर एग्जांपल अगर एक refurbished laptop का को सीरियल नंबर आपको ऐसा दिखेगा जहाँ पे हैश के जस्ट आगे आपको एक आर का लेटर देखने को मिल जाता है। सो होप्स आपको आइडिया लग गया होगा कि आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हो। पर यहाँ पे कभी-कभी क्या होता है कि बहुत सारे सीरियल नंबर में लैपटॉप्स के हैश का सिंबल ही नहीं होता है, तो वो टाइम पे आपका जो Laptop है वो एक ओरिजिनल ही Laptop है। जब भी refurbished laptop होगा तब भी आपका हैश का सिंबल प्लस एक आर लेटर आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस हिसाब से आप चेक कर सकते हो आपका Laptop वो एक original laptop है या फिर एक refurbished laptop है। सो होप सो आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक मार के जरूर जाना और चैनल को subscribe कर देना अगर नए हो तो। तो हम ऐसे ही रिलेटेड टॉपिक्स पे वीडियोस लाते रहते हैं। So thanks for Watching the video. तब तक के लिए स्टे ट्यून, वंदे मातरम।